नमस्कार दोस्तों सुआगर आप सभी का तेकिराच योटूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi K30 Ultra पर प्राइवेट एलबाम कैसे देख सकते हैं तो दोस्तों अगर आपको पता नहीं है वीडियो को पूरा जरू डेख लेना मैं आपको शोग करके बताऊंगा step by step आपको कहा पर जाना है केसे आपको जो है प्राइवेट एलबाम तंग पौन्चना है और केसे करके आप जो है प्राइवेट एलबाम को देख सकते हैं तो चलिए दोस्तों वीडियो को बिना देर के वज़ शुरू करते हैं और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकुन को क्लिक जरू करें यह दिया आप दोस्तों उनलाइन पेसा कमाना चाहते है तो वीडियो description पर आपको link मेल जाएगा और किसी भी problem के regarding पर आप हमें Twitter पर follow करके message कर सकते हैं तो चलिए दोस्तो वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले तो दोस्तो हमें जाना है अपने mobile के album पर टो यहाँ पर जाने के बाद दोस्तो private album है कहाँ पर तो private album आपको उपर में मिलेगा लेकिन उपर में जाने के लिए आपको क्या करना है आपको नीचे में slide करना है अपनी screen को ठीक है कुछ इस प्रकट से आपको इसको जो ही नीचे लेके आना है छोड़ देना है उसके बाद या पर आपको अपना प्राइवेट अलबाम का पासवोड बढ़ देना है प्राइवेट अलबाम पे पासवोड होते है ठीक है तो उसी के लिए उसको प्राइवेट अलबाम क देख सकते यह कुछ इस प्रकार से दोस्तों आप यह आपर private Albums को देख सकतें बिल्कुल आसानी से ठीक है तो अगर दोस्तों आपको देखना है, किसी का भी private Albums तो आपको यह process follow कर लेना है तो आज की सीधaste, तो बस इतने ही उमीड करते वीडियो आपको पसने होगा तेंक्स वो राचिंग